Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. So students, आज हम सीखने वाले हैं पूरा का पूरा video solution of first mock test जो कि था Mathematical Logic के ऊपर। एंड पहली बात तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि लगभग इस पूरे मॉक टेस्ट में मैक्सिमम नंबर, मतलब बहुत सारे बच्चों ने बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर किए। ऐसे आठ स्टूडेंट्स थे जिनका मार्क्स आया था 50 में से 50, मतलब 100 परसेंटाइल। सो उन्हीं सभी को मेरी तरीके से बहुत सारी शुभकामनाएं। So without wasting our time चलो हम स्टार्ट करते हैं Video Solution, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको नीड है इस Video Solution की कि सर इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है। सो, ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, दिखाई दे रहा होगा आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे, जिसमें एग्जैक्टली कंफर्मली बताया गया यहाँ पे बच्चों कि the statement pattern negation R and P और Q and P और Q and negation P और क्यू। तो इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूंगा तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज मैं करना चाहूंगा, क्योंकि आ, एक लॉ लगाऊंगा मैं निगेशन are, यहां पे जो एंड है बच्चों यहां पे मैं आपको लगाने वाला हूं और, मतलब यहां पे और लगा देता हूं पी और Q, just give me one minute, P और क्यू एंड उसके बाद है बोलो एंड पी और Q and negation P and Q. हो सकता है क्योंकि कुछ बुक्स की कुछ आ, बोलते हैं ना मिस्टेक्स होती हैं, उन चीजों को हमें ध्यान नहीं देना है, बट एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो मतलब आपके सीटी में जब क्वेश्चन आएगा तो एग्जैक्टली करेक्ट आएगा। कुछ क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक होता है, बट अगर आप बोलोगे सर सारे क्वेश्चन में ऐसा है तो ऐसा नहीं है, ठीक है। देखो तो इस क्वेश्चन में देखो यहाँ पे ये फर्स्ट पार्ट है, ये सेकंड पार्ट है, थर्ड पार्ट है, तीनों के बीच में क्या है एंड, मतलब हम कोई भी दो साथ में ले सकते हैं, तो मैं इन दोनों को साथ में लेता हूं। ध्यान देना गाइस, मैंने यहाँ पे चेंज किया हुआ है, इस एंड के प्लेस पे और होगा, परफेक्ट, यस। अब ध्यान से सुनना, एक लॉ सीखा होगा आपने पी और P and Q, P and P और क्यू, जिसे हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन लॉ। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? एब्जॉर्प्शन लॉ, मतलब बाहर और होगा तो अंदर एंड, अपोजिट साइन। अगर बाहर एंड है तो अंदर क्या हो जाएगा और। ऐसे केस में एक बंदा हमेशा सेम आने वाला है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वही बंदा जो सेम आता है। सिमिलरली यहां पर भी देखोगे तो फर्स्ट टू को पी और क्यू, पी और क्यू दिखाई दे रहा है बच्चों। अब यहां पे एंड है और यहां पे क्या है बोलो और, मतलब डिफरेंट वैल्यूज है, तो उस हिसाब से जो सेम होता है वही वैल्यू आएगी। तो क्या बचेगा आपका पी और क्यू, और यहाँ पे बीच में क्या है बच्चों एंड, फिर क्या हो जाएगा निगेशन पी एंड क्यू। अब ध्यान सुनो, यहाँ पे शॉर्टकट करना है। यहाँ पे देखो पी और है राइट ना, और यहाँ पे निगेशन पी है, समझो सब लोग। सो पी और निगेशन पी कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर क्या बचेगा सिर्फ और सिर्फ आपका बच्चा यहाँ पे क्यू। क्लियर? यस। तो इसका आंसर बोलो क्या है, डी क्यू। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हमने कर दिया सॉल्व। देखो D is the correct answer, confirm, yes. अगला क्वेश्चन देखते हैं। सो, अगला क्वेश्चन यहां पे क्या लिखा हुआ है सब लोग देखो जरा। The proposition negation P negation P implies that P और P implies that negation P is what? Neither tautology, Okay, nor contradiction, tautology, tautology and contradiction, contradiction. Okay, इसका थर्ड क्वेश्चन, थर्ड ऑप्शन दिया है, what is the fourth option? अच्छा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे दिया, लास्ट में दिया, कोई बात नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसका। तो क्वेश्चन में देख ही रहोगे आपने एग्जैक्टली कैसा दिया हुआ है, राइट। सो इसके अंदर करना क्या है बच्चों, ध्यान दो, मुझे बताना है कि एग्जैक्टली है क्या, राइट। देखो सब लोग, अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूंगा, देखो एग्जैक्टली क्या आता है। यहां पे एक ही स्टेटमेंट है P, मतलब अगर P की वैल्यू या तो आपको ट्रू रखनी पड़ेगी या तो फॉल्स। देखते हैं इसकी वैल्यू एग्जैक्ट में क्या आती है। अगर आपने P की वैल्यू रख दी ट्रू, देखो सब लोग, yes true true, so finally क्या हो जाएगा, निगेशन ट्रू होने की वजह से फॉल्स इंप्लाइज ट्रू, बहुत फास्ट होने वाला है। फिर और, फिर ये आपका हो जाएगा ट्रू इंप्लाइज निगेशन ट्रू क्या हो जाएगा फॉल्स। सो, आप सभी को पता है कि जब कभी भी इंप्लाइज होता है तो टीएफ आना चाहिए, टीएफ आएगा तो ही आपका आंसर एफ आएगा, अदरवाइज ट्रू होगा। सो टीएफ है यहाँ पे, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी फॉल्स, बट यहाँ पे टीएफ नहीं है। टीएफ मतलब इंप्लाइज हमेशा लेफ्ट से राइट भागता है, तो पहला टी होना चाहिए, दूसरा फॉल्स, तभी ट्रू आएगा। तो इसकी वैल्यू ट्रू, सॉरी तभी फॉल्स आएगा, अदरवाइज ट्रू। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी ट्रू, बीच में और। सो, कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, बीच में और होने की वजह से इसकी वैल्यू क्या आने वाली है ट्रू, ये मैंने वैल्यू पुट की, ठीक है। यस, ये मैं आपको प्रॉपर बता रहा हूँ, ध्यान देना। अब इसी तरीके से मतलब जब मैंने पूरा ट्रू पुट किया तो मुझे क्या वैल्यू मिली, ट्रू मिली। अब मैं एक काम करता हूँ, फॉल्स रखता हूँ, तो निगेशन ऑफ पी, फॉल्स रख रहा हूँ पी के प्लेस पे, तो निगेशन ऑफ पी क्या हो जाएगा ट्रू, फिर ये तो फॉल्स है इंप्लाइज, फिर ये बीच में आ गया और, बराबर पी आपका फॉल्स है इंप्लाइज, ये हो जाएगा ट्रू। अब आपको पता है टी एफ तो आपका एफ होता है और ये हो जाएगा ट्रू, सो इसका मतलब क्या आएगा ट्रू। मतलब एवरी टाइम पी के प्लेस पर अगर आप ट्रू रख रहे हो तो ट्रू आ रहा है, फॉल्स रख रहे हो तो भी ट्रू आ रहा है। मतलब क्या होता है यहाँ पे, yes tautology, B is the correct answer. देख लेते हैं आंसर क्या था इसका, ऑलरेडी आंसर दिया हुआ इसमें। Yes guys, right answer is two, that is B is the correct answer. Yes, अगला question, The logical statement negation P implies that Q and Q implies that uh, P is equivalent to किसके इक्वल है, देख लो फटाफट। तो negation P implies that, फटाफट करेंगे, पहले हम इसका फॉर्मूला अप्लाई करते हैं क्योंकि implies का फॉर्मूला आपको पता ही होगा कि पहले वाले का निगेशन, तो निगेशन ऑफ निगेशन P, फिर बीच में और करके Q लिख दो, फिर यहाँ पे बीच में क्या है बच्चों एंड, फिर सेकंड वाले का मतलब सेकंड वाले में पहले वाले का, राइट ना, क्योंकि Q implies that P है, सो रूल वही होता है, पहले वाले का निगेशन, तो Q का निगेशन क्या हो जाएगा निगेशन Q and और फिर क्या हो जाएगा P। So guys negation negation P और Q, okay and अब इसमें से P को पहले लिख दो और निगेशन Q लिख दो। अब ध्यान देना, अब यहां पे समझ में आता है कि Q है और निगेशन Q है, कॉमन सेंस की बात है, P क्या होगा कॉमन, तो P हो गया आपका बाहर, Q और निगेशन Q हट जाएगा कैंसिल, खत्म। तो इसका आंसर क्या आएगा P, P मतलब A। Yes देखो यहाँ पे राइट आंसर is one, one मतलब A is the correct answer, clear? Yes, देखा आपने, फटाफट करेंगे हम लोग इसको। चलो अगला क्वेश्चन, सो अगला क्वेश्चन एक minute, just give me one minute, लगता है कुछ नीचे छूट गया ऐसा लगता है। यस, फोर्थ क्वेश्चन यहां पे दिया है।
गाइस फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है। अच्छा फोर्थ और फिफ्थ दोनों है, कोई बात नहीं, फोर्थ देख लो सब लोग यहाँ पे। यस, सो फोर्थ में क्या बोला है, the only statement among the following that is tautology. मतलब इसमें से कोई एक ही स्टेटमेंट है जो कि टॉटोलॉजी है। आप पहचानना है कि इसके अंदर से कौन सा स्टेटमेंट है बच्चों जो आपका टॉटोलॉजी है। समझो यहाँ पे आपको सबको पता है ए एंड ए और B. So A and A और बी आपको पता है एब्जॉर्प्शन लॉ है, मतलब इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी ए, ए और ए एंड बी, इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी ए। अब ए मतलब इसकी वैल्यू ए आ रही है, मतलब अगर आपने ए के प्लेस पर रखा ट्रू तो आंसर ट्रू आएगा, और ए के प्लेस पर रखा फॉल्स तो आंसर फॉल्स आएगा। मतलब इसकी वैल्यू ट्रू भी आ सकती है और फॉल्स भी आ सकती है, दोनों की वैल्यू ट्रू और फॉल्स दोनों आएगी। मतलब ये टॉटोलॉजी तो नहीं है। क्या बोला है, the only statement among the following that is tautology is what, मतलब टॉटोलॉजी होना चाहिए। अब इसमें से देखते हैं कौन सा आंसर यहां पे हो सकता है। ध्यान दो, अब यहां पे बात ध्यान समझो। सो, अब हम समझते हैं एग्जैक्टली क्या होगा सी और सी और डी के ऑप्शन में, क्योंकि हमें टॉटोलॉजी ढूंढनी है। So guys A implies that, अगर आप ध्यान से देखोगे so A and A implies that B, so simplify कर दो, A and A implies that A क्या, ए इंप्लाइज that B क्या हो जाएगा, निगेशन ऑफ ए और बी, बराबर। तो आप सबको पता है कि इसको हम लोग साथ में भेज देंगे, तो बोलो क्या हो जाएगा आपका A and negation A, that is what हो जाएगा कैंसिल, मतलब एक तरीके से एंड आया तो आपका फॉल्स वैल्यू आएगी, फिर बीच में आएगा और फिर हो जाएगा ए एंड बी, ओके, और वो उसका इंप्लॉइज कर इंप्लाइज कर देंगे बी के साथ। देख लो यहाँ पे सब लोग, ओके। सो आप सभी को पता है कि इसको समझते हैं, आप सभी को पता है कि ए एंड बी है हमारा यहाँ पे। सो इसकी वैल्यू ट्रू भी हो सकती है, फॉल्स भी हो सकती है, ट्रू और false answer is true, false और फॉल्स आंसर is false. मतलब यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है, A and B, A and B implies that B, समझते फटाफट। सो ये हो जाएगा आपका, इसको भी फॉर्मूला अप्लाई कर दो, ये आपका एंड है, राइट। सो एंड होने की वजह से एग्जैक्टली क्या होगा आपका, negation of A and B, okay, और बी। सो निगेशन ए और निगेशन बी और बी, सो ये गया आपका, परफेक्ट है कि नहीं। सो वैल्यू क्या यहाँ पे आने वाली है, निगेशन ए, सिंप्लीफाई करने के बाद, राइट। अब यहाँ पे समझते हैं एग्जैक्टली क्या होने वाला है, क्योंकि हमने जो भी सिंप्लीफाई किया इसके अंदर एग्जैक्टली क्या हो रहा है कि ये जो हमारा ए इंप्लाइज दी, इसका देखो आंसर क्या दिया यहाँ पे, C, C is the correct answer. Guys ध्यान दो, C is the correct answer, क्योंकि क्या बोला है कि इसमें से टॉटोलॉजी कौन सा है। देखो सब लोग कॉमन सेंस ही बात है, बी इंप्लाइज that something है इसके अंदर, तो यहाँ पे चांसेस हैं कि यहाँ पे एफ आ जाए, यहाँ पे ट्रू आ जाए। कैसे, देखो सब लोग, अगर ये ट्रू पुट करता हूँ बी के प्लेस पे, समझो मैं बोल रहा हूँ, अगर बी के प्लेस पे ट्रू पुट करता हूँ तो यहाँ पे भी ट्रू पुट करना पड़ेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे मान लो मैं पुट करता हूँ ए के प्लेस पे ट्रू, तो ये ट्रू हो जाएगा, बराबर ना। तो ट्रू इंप्लाइज that true आ जाएगा, true true and true true, so T implies that T that is equal to true आ रहा है, परफेक्ट। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ए के प्लेस पे फॉल्स पुट करूं बच्चों, क्या पुट करूं, फॉल्स, समझ लो यहाँ पे सो क्या हो जाएगा यहाँ पे, false implies that true, that is equal to true, perfect. लेकिन जब यहाँ पे आप, आपका ट्रू आ जाएगा, यहाँ पे फॉल्स पुट किया आपने एंड होने की वजह से यहाँ पे क्या बन जाएगा, फॉल्स। सो टी एफ मतलब क्या आ रहा है यहाँ पे, एफ, ये भी मिक्स हो रहा है, समझ रहा है, ये भी मिक्स हो रहा है, राइट ना। सो यहाँ पे एफ आ रहा है, इसका मतलब ये फॉल्स हो रहा है, फॉल्स हो रहा है मतलब ये आपका टोटोलॉजी नहीं है। तो बचा कौन, C, C is the correct answer. Clear, yes. आते हैं थर्ड क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन के पास। गाइस ये जो फिफ्थ क्वेश्चन है इसके अंदर ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं कि if the truth value, मैं साइड में आता हूं, देखो सब लोग, if the truth value of P double implies that R comma R P double implies that Q and F T F, मतलब इनकी वैल्यूज दी गई है, देखो सब लोग, then respective truth values of P Q. तो मुझे पी क्यू की यहाँ पे ट्रुथ वैल्यू निकालनी है। बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको लग रहा होगा। देखो सब लोग, P double implies that R, फिर आर और यहाँ पे दिया है P double implies that Q. So P double implies that R की वैल्यू है फॉल्स, ओके, are की वैल्यू यहां पे क्या दिया है, ट्रू, और इसकी वैल्यू भी दिया है फॉल्स। समझते हैं। सो हमें पी और क्यू की वैल्यू निकालनी है। देखो बहुत आसान क्वेश्चन है, सबको पता है कि डबल इंप्लाइज कैसे आता है। सो डबल इंप्लाइज में फॉल्स आ रहा है और डबल इंप्लाइज रूल क्या बोलता है कि अगर दोनों सेम वैल्यू होंगी तो ही ट्रू होगा। सेम सेम मतलब चाहे दोनों टी टी हो चाहे दोनों एफ एफ, राइट ना। कॉमन सेंस की बात है, आर की वैल्यू ट्रू है, आर की वैल्यू क्या है, ट्रू। अगर पी की वैल्यू भी ट्रू होगी तो true double implies that true, मतलब सेम सेम हो जाएगा। तो सेम सेम होने की वजह से आंसर आ जाएगा ट्रू। इसका मतलब पी के प्लेस पे मैं ट्रू नहीं लिख सकता, तो पी के प्लेस पे क्या लिखना पड़ेगा, फॉल्स, क्योंकि ये ट्रू है ये फॉल्स रहेगा, दोनों डिफरेंट रहेंगे तभी तो आंसर फॉल्स आएगा। तो पी यहां पे क्या हो गया, फॉल्स, तो पी आपका हो गया फॉल्स, राइट। सो पी हो गया आपका फॉल्स। अब डबल इंप्लाइज that है, इसका मतलब क्यू आपका एफ नहीं हो सकता, क्योंकि एफ एफ हो गया तो भी आंसर ट्रू आ जाएगा, क्योंकि सेम सेम पे ट्रू होता है, मतलब ये क्या हो जाएगा, ट्रू। सो आपका ऑप्शन क्या है बच्चों, एक एफ और एक ट्रू है, मतलब पी और क्यू में पी की वैल्यू ट्रू है और क्यू की वैल्यू, सॉरी पी की वैल्यू फॉल्स है, क्यू की वैल्यू ट्रू। सो पी की वैल्यू फॉल्स एंड क्यू की वैल्यू ट्रू एक ही जगह पे है, that is A is the correct answer. Check करते हैं ए करेक्ट आंसर है क्या, yes yes yes, A is the correct answer. अगला देख लो क्वेश्चन, ये तो बहुत आसान लग रहा है मुझे। पी डबल इंप्लाइज का क्या निकालना है, negation. So P double P implies that negation P और क्यू, सभी को पता है इंप्लाइज का फॉर्मूला, तो बोलो क्या हो जाएगा यहाँ पे, निगेशन पी और निगेशन पी और क्यू, है कि नहीं, यस। अब आप क्या करोगे, समझने वाली बात है, यहाँ पे और है तो और होने की वजह से आप किसी को भी किसी के साथ रख सकते हो। तो मैं निगेशन पी और निगेशन पी साथ में करूंगा और क्यू, तो ये आपको पता है, याद है idempotent law, same same है तो वही वैल्यू आने वाली है और क्यू। अब इसका क्या निकालना है, निगेशन। तो निगेशन निकालने के लिए निगेशन ऐसा मल्टीप्लाई कर दो, तो निगेशन निगेशन गया, क्या बचेगा पी, और का हो जाएगा एंड, और क्यू का हो जाएगा निगेशन क्यू। सो देख लो answer P and negation Q I think D में है। Yes guys, fourth, that is D is the correct answer. Clear, I hope कि सबको समझ में आ रहा होगा सारे क्वेश्चंस।
अगला क्वेश्चन देख लो सब लोग, the negation of the Boolean expression R and negation S और S, okay, is equivalent to. अब मुझे क्या निकालना है, किसके इक्विवेलेंट है, हमारे पास चार ऑप्शन है, देखते हैं किसके इक्वल होगा। सो, हम लोग क्या करते हैं, निगेशन अप्लाई कर दें, यस, तो क्या हो जाएगा, निगेशन आर हो जाएगा, ये एंड है तो बन जाएगा और, निगेशन एस का बन जाएगा एस, और ये और है तो बन जाएगा एंड, और एस का हो जाएगा निगेशन एस। अब इस निगेशन एस और एंड को एक बार एस के साथ और एक बार निगेशन आर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो negation R and negation S, उसके बाद बीच में और है तो हमने कर दिया और, फिर S and negation S. So guys यहाँ पे लग जाएगा कॉम्प्लीमेंट लॉ, हट जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ negation R and negation S, that is what first option, इसलिए आपका A is the correct answer. आठवें क्वेश्चन पे आ गए हम लोग, फटाफट चलो। सो क्वेश्चन नंबर आठवां यहाँ पे आ गया, वेरी गुड वेरी गुड। ये क्वेश्चन आपका फर्स्ट क्वेश्चन की तरह है गाइस, ध्यान देना सब लोग, सेम सेम चीज है। यहाँ पे देखो ये एंड है, ये और है, देखा आपने, वो क्वेश्चन वैसे ही है, ये एंड है और ये और है। सो पी एंड क्यू, एक मिनट थोड़ा सा इसको मैं जूम करता हूं, यस यहां देखो, हाँ। So P and Q, P and Q, और यहाँ पे निगेशन आर, यहाँ पे एंड है और यहाँ पे और है, सेम वैल्यू है, ऑपरेटर अलग अलग है, तो क्या लगेंगे, एब्जॉर्प्शन लॉ। तो एब्जॉर्प्शन लॉ लगाने की वजह से जो सेम होता है वही बंदा आता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, पी एंड क्यू यहां से आ जाएगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, और निगेशन पी एंड क्यू। पिछला वाला क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन था वैसे ही था। अब देखोगे यहाँ पे पी और निगेशन पी सेम है तो क्या बचा, क्यू। जो देखो क्या होता है, पी और निगेशन पी आ गया तो एक दूसरे कैंसिल कर देंगे, सिर्फ क्या बचेगा आपका Q. So here Q is the correct answer, D check करते हैं, D, yes D is the correct answer. Okay guys, अब यहां पे ध्यान से देखो, ये तो डायरेक्ट आंसर है, which of the following is not equivalent to P implies that Q. So P implies that Q के इक्विवेलेंट क्या नहीं है, राइट। सो यहां पे देखो सब लोग, P is sufficient for X, yes, P only if Q, yes, Q only if P, and Q is necessary for P. So यहां पे आपका करेक्ट आंसर क्या है बच्चों आपका C, yes, Q only if P, क्योंकि ये आपका उसके इक्विवेलेंट नहीं है, क्या P implies that Q के। So answer three is the correct answer. अब यहां पे जरा देखो सब लोग, if P and Q are true, देखो सब लोग पी क्यू की वैल्यू यहां पे क्या है, ट्रू है, एंड आर एस की वैल्यू क्या है, फॉल्स। परफेक्ट। अब यहां पे आपको कहीं कहीं पे मैं आपको नहीं दिखाई दे रहा हूं, कोई बात नहीं गाइस। अब यहां पे आपको समझना होगा क्वेश्चन क्या बोला है कि then which of the following is true. फटाफट वैल्यू पुट कर देते हैं हम लोग पहले वाले में, पी क्यू की वैल्यू ट्रू है तो यहां देखो सब लोग फटाफट करते हैं, ये आपको ओरली करना है, true and negation R, R की वैल्यू यहां पे क्या है, फॉल्स, तो निगेशन आर क्या हो जाएगा आपका, फॉल्स होने की वजह से निगेशन करके ट्रू आ जाएगा। ओके, निगेशन क्यू आपका ट्रू है तो हो जाएगा फॉल्स, और एस की वैल्यू फॉल्स है, ठीक है।
सो एंड में ट्रू है तो true, true and true is true, फिर यहाँ पे एंड है, ये फॉल्स है, तो इन शॉर्ट क्या आएगा, true and false, answer is false. उसने क्या बोला है, which of the following is true, तो ये ए तो नहीं है आपका। आगे देखते हैं, P implies that Q, so T implies that, sorry P implies that Q मतलब पी क्यू ट्रू है, है कि नहीं। So true implies that true, answer is true, and false imply, false double implies that false, तो सेम होने की वजह से आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू। सो और होने की वजह से ट्रू और true, that is equal to true. So B आपका करेक्ट आंसर आ रहा है, चेक कर लेते, यस हो गया, बात खत्म यहीं पे, आगे चेक ही नहीं करना है, है कि नहीं, यस, क्योंकि चारों में इसको एक ही ऑप्शन ट्रू होगा, तो जब सेकंड वाला ही करेक्ट हो गया तो आगे चेक करने की जरूरत है क्या, नो। सो बी आपका ट्रू हो गया। अदरवाइज अगर आपको चेक करना है तो सब चेक कर सकते हो, ठीक है, yes. Next question number 11 guys, अब मुझे क्या निकालना है, निगेशन ऑफ दिस का, इसका निकालना है निगेशन फटाफट। तो फॉर ऑल का बोलो क्या हो जाएगा, there exist n belongs to natural number n plus seven, बोलो एन प्लस सेवन दिया है, सो ये क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन का उल्टा लेस देन और इक्वल टू सिक्स। चेक करो ये आंसर कहां पे है। Okay, so n plus seven is less than और इक्वल टू सिक्स, there exist, देखो यहाँ पे तीन जगह there exist है, ये तो होगा ही नहीं फॉर ऑल, क्योंकि निगेशन करेंगे फॉर ऑल का तो हो जाएगा there exist, ये तीनों होगा ही नहीं। अब उसमें से n plus seven is less than equal to six, I think B, B right, तो बी करेक्ट आंसर दिया क्या, yes yes guys, so B is the correct answer. आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के पास। अब यहां पे देखो क्या बोला है, which of the following statement pattern is a tautology, बताना है कौन टॉटोलॉजी है कौन नहीं। तो यहां पे आपको सिंप्लीफाई करके या इनकी वैल्यू पुट पुट करके आपको देखना पड़ेगा, है कि नहीं। चलो देख लेते हैं हम लोग, क्योंकि आप सभी को पता है कि पी क्यू है तो आपको पी क्यू की वैल्यू चार होगी, है कि नहीं। यहाँ पे प्लस दे दिया मतलब ये नॉर्मली और का रोल प्ले करेगा, ठीक है, यस, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सो, समझते हैं एग्जैक्टली क्या होगा ऐसे क्वेश्चन, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं ना गाइस तो आपके पास क्या होता है कि ट्रुथ वैल्यू पुट करके सिंप्लीफाई करना ही आसान होता है। तो इसका जो आंसर दिया है that is four is the correct answer. So four मतलब अगर हम बात करेंगे फोर कौन है यहाँ पे, D, so D is that is four S four. तो एस फोर यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसकी वैल्यू क्या आ रही है, मुझे क्या बोला यहाँ पे टोटोलॉजी, मतलब टोटोलॉजी है। कैसे, वन बाय वन चाहिए तो आप रख सकते हो गाइस, एक बार ट्रू रखते हैं सबकी वैल्यू, ओके, एक बार ट्रू और फॉल्स रखते हैं सबकी वैल्यू, क्लियर। और एक बार uh, हम लोग क्या रख देते हैं सबकी value, no doubt false true, ऐसे ऐसे फटाफट कर देने का, और एक बार फॉल्स फॉल्स, सारी वैल्यू फॉल्स फॉल्स रख देते हैं। सो ये पी क्यू है नो डाउट, यहाँ पे निगेशन पी होने की वजह से ट्रू का हो जाएगा फॉल्स, है कि नहीं। सो ये टी टी एफ एफ है, निगेशन होने की वजह से एफ एफ टी टी हो जाएगी। तो ऐसे आप कर सकते हो जैसे मैं कर रहा हूँ फटाफट एफ एफ टी टी। अब इंप्लाइज करो, सो इंप्लाइज में यहाँ पे सिर्फ ट्रू आएगा, है कि नहीं, और कहीं नहीं आएगा। और डबल इंप्लाइज में सेम सेम कहाँ पे, यहाँ पे ट्रू आएगा, सेम सेम कहाँ पे, यहाँ पे ट्रू आएगा, बराबर। अब इनके बीच में क्या निकाल लेते हैं, और क्या निकाल लेते हैं, और। सो और मतलब देखो, ये देखो सिंगल, सिंगल इंप्लाइज है ना, तो क्या हो जाएगा ये आपका, सॉरी टी एफ है तो यहाँ पे आंसर एफ आएगा, सॉरी गलती हो गई। सो यहाँ पे हो जाएगा true, true and true. So guys ये ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू है और ये एफ है। सिमिलरली यहाँ पे ये आ जाएगा एफ, यहाँ पर हो जाएगा ये एफ, राइट। अब इनके बीच का निकालते हैं और, तो टी एफ है तो आंसर आएगा ट्रू, एफ टी है तो आंसर आएगा ट्रू, टी टी है तो आंसर आएगा ट्रू, टी एफ है तो आंसर आएगा ट्रू। देखा आपने फटाफट आंसर आएगा, लेकिन आपको सबके लिए निकालना पड़ेगा, तो ऐसे ही करो, बाकी लोग के लिए भी ऐसे ही करना आपको। P double implies that Q है ना, सेम पी क्यू के लिए पुट करो और सिंप्लीफाई करो, आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर? यस। सो इसका आंसर क्या है बोलो, D is the correct answer. So D is the correct answer, that is S four क्या आपका करेक्ट वैल्यू है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन के पास। क्या बोला यहाँ पे, the statement pattern P और Q and negation P and negation Q is equivalent to what? Contingency, contradiction, then, uh, tautology are equivalent to P and Q. देखते हैं तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन लोग हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीनों के बीच में एंड है। सो मैं क्या करता हूँ, P और Q, right, and negation Q and negation Q, ऐसे लिख देता हूं मैं, है कि नहीं। उसके बाद सॉरी ये निगेशन P है, उसके बाद इसमें से निगेशन कॉमन लेता हूं, तो P और Q and गया बाहर, राइट ना। सो निगेशन गया, मतलब निगेशन कॉमन ले रहा हूं मैं, तो यहाँ पे बोलो क्या हो जाएगा, P and का हो जाएगा और निगेशन Q हो जाएगा Q। आप सबको पता है सेम स्टेटमेंट और उसी का निगेशन होता है, तो क्या लगता है कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट मतलब यहाँ पे क्या है, एंड आया है, एंड होने की वजह से वैल्यू क्या आ जाएगी, फॉल्स। फॉल्स मतलब क्या होता है आपका, कॉन्ट्राडिक्शन नहीं, कंटिजेंसी, सॉरी टोटोलॉजी नहीं, टोटोलॉजी होता है, राइट। क्या इसका आंसर, एक मिनट। सो इसका आंसर में क्या दिया है, yes two is the correct answer, सही बोला था मैं, कॉन्ट्राडिक्शन ही होगा इसका आंसर, क्योंकि याद है ना कन्वर्स इनवर्स कॉन्ट्रा पॉजिटिव में uh, कहाँ गया, yes okay, so always false आने वाला है। सो आप सभी को पता है इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, B is the correct answer, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन that is thirteen का क्वेश्चन का आंसर ये। सो देखा आपने इसका B is the correct answer. Now fourteen number question, ये तो बहुत आसान लग रहा है मुझे, इसका निकालना है निगेशन। सब लोग देखो, सब लोग यहाँ पे negation of the statement if P is less than seven and seven is greater than two then P greater than two is equal to cot. क्या मुझे इसका निकालना है निगेशन, तो इसको मान लो P, इसको मान लो Q, सही है। सो क्या हो जाएगा, P implies that Q, उसका फॉर्मूला क्या होता है, निगेशन P और Q, बराबर। इसका निकाल दो निगेशन, तो निगेशन निकाला तो क्या हो जाएगा, P और का एंड Q का हो जाएगा निगेशन Q। अब यहाँ पे P क्या है बच्चों, P आपका यही है, है कि नहीं? सो क्या हो जाएगा, P is, uh, five is less than seven and seven is more than two, और बीच में एंड है तो लिख दिया एंड, और यहाँ पे क्या दिया आपको negation Q. So five more than two का निगेशन क्यू क्या हो जाएगा, five is less than equal to. Check करो ऐसा आंसर कहाँ पे है। So five is less than equal to इन दोनों में है, बराबर ना, बट इन दोनों में five is less than seven, seven is greater than two, five is less than seven, seven is greater than two, और यहाँ पे क्या है बच्चों एंड, तो यहाँ पे और दिया है, मतलब D is the correct answer. Yes, right answer is fourth and yes, D is the correct answer. Clear? Yes. Now let's move to the अगला क्वेश्चन। 15 नंबर क्वेश्चन क्या दिया है बच्चों, 10 क्वेश्चन और है, फटाफट करते हैं हम लोग। Okay, the negation of the statement फटाफट करेंगे। There exist मतलब फॉर ऑल, फिर बिलोंग्स टू ए, है कि नहीं? Yes, x belongs to A such that, बोलो क्या हो जाएगा, x plus five is less than equal to eight, less than और equal to eight. So less than और इक्वल टू एट कहां पे है, सिर्फ और सिर्फ पहले वाले में है, और फॉर ऑल है, मतलब A is the correct answer. देख लो सब लोग, A is the correct answer. आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के पास। अब ध्यान सुनो, which, uh, which of the following statement pattern is a contradiction. Contradiction मतलब always false. Okay, tautology contradiction याद है ना, contingency, yes. So which of the following statement is always, uh, we can say that, uh, false. उस केस में आपको टेबल बनाना पड़ेगा और उसके हिसाब से करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। इस क्वेश्चन की 16 नंबर क्वेश्चन की आंसर को देखेंगे तो इसका आंसर है बोलो फोर्थ, ठीक है, यस। सो फोर्थ मतलब डी, और डी में क्या था बच्चों यहाँ पे देखो सब लोग, यस। सो डी में आपका वैल्यू था that is S one, यहाँ पे एस वन करेक्ट है। मतलब अगर आप इस क्वेश्चन को किए होगे ना तो पहले वाले में आपको पता चल गया होगा कि हाँ ऑलवेज फॉल्स आ रहा होगा, इसका मतलब आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है। कंफर्म? यस। अगला क्वेश्चन आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 17। आ, क्या बोला है कि the Contra positive, देखो सब लोग, contrapositive of the statement if Raju is courageous then he will join the Indian army, बराबर ये क्वेश्चन है। तो इसको हम ले लेते हैं P, इसको हम ले लेते हैं Q, P and Q. Now so concept क्या बन जाएगा, P implies that Q. So students P implies that Q का कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होता है, अगर आपको याद होगा, negation Q implies that negation P, right. याद है कन्वर्स, इनवर्स, कॉन्ट्रा पॉजिटिव, तो उसमें से आपका कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होता है, negation Q implies that negation P. So negation Q मतलब Q आपका कौन है, he will join Indian army, इसका निगेशन निकालते हैं। सो ही मतलब आपका राजू है, राइट ना। सो राजू will not और does not join Indian army. So Raju does does not join, देखो पहला वाले में ज्वाइन इंडियन आर्मी है, मतलब ए तो नहीं है। Raju does not join Indian army, Raju does not join Indian army, Raju does not join Indian army. और ध्यान देना ये पूरा इफ है, मतलब इफ से स्टार्ट हो रहा है, सही है, आगे देना है। अब देखते हैं निगेशन पी। सो यहाँ पे निगेशन पी क्या होगा, Raju is courageous, Raju is courageous, तो राजू का, राजू इज करेजियस का निगेशन, क्योंकि हमें क्या चाहिए, निगेशन चाहिए ना, निगेशन पी। सो उसका बोलो निगेशन क्या हो जाएगा, Raju is not courageous, okay. So then Raju मतलब ही इज नॉट करेजियस, तो बी सी डी में से कोई एक होगा, क्योंकि सबके अंदर Raju does not join Indian army, जो कि क्या है आपका निगेशन ऑफ क्यू है, परफेक्ट। लेकिन उसमें से आपको निकालना है negation P, that is what, Raju is not courageous. So Raju मतलब ही, he is courageous, he is courageous, देखो यहाँ पे इसमें आ रहा है, इसका मतलब B is the correct answer, C और डी नहीं है। देख लो सब लोग, perfect, yes, answer two is the correct answer, very nice. आगे चलते हैं, क्या बोला है यहाँ पे, द लॉजिकल एक्सप्रेशन. ये तो क्वेश्चन आपने देखा कई बार आ चुका है guys. So P and Q और आर और negation R and negation Q and P is equal to what. इस क्वेश्चन में देखने से ही मालूम पड़ता है, समझ में आ जाता है मुझे करना क्या है, क्योंकि पी एंड पहले है तो यहाँ पे पी एंड पहले लिख दो और इसमें से निगेशन बाहर निकाल दो, तो क्या आएगा, क्यू और आर, है कि नहीं, बराबर ना। सो पी एंड आपने निकाल दिया, क्यू और आर आ जाएगा। अब उस हिसाब से आपको पता है क्यू और आर और यहाँ पे निगेशन क्यू और आर है, तो कोई भी नॉर्मल और उसका निगेशन आ जाएगा तो वो हट जाते हैं, तो बचता क्या यहाँ पे आएगा पी, तो यहाँ पे पी बचेगा। तो उस हिसाब से पी मतलब आपका डी होना चाहिए करेक्ट आंसर। देखते हैं, yes guys, D is the correct answer, clear. तो ऐसे क्वेश्चंस को आप फटाफट सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, यस, सो एक मिनट, लगता है कुछ क्वेश्चन मिस हो गया नीचे से। यस, देखते हैं गाइस इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन उसके बाद आने वाला है, हाँ देखो यहाँ पे, यस यस यस, क्या बोला यहाँ पे कि निगेशन पी, यहाँ पे देखो सब लोग, आई थिंक uh, मैं बीच में आ रहा हूँ, नहीं है, नहीं आ रहा हूँ ना, हाँ। तो निगेशन पी एंड क्यू, मैं लिखता हूँ यहाँ पे negation P and Q implies that R is false. बोलो इसकी वैल्यू क्या है, false. Then the truth value of P Q R निकालना है, बहुत आसान है गाइस। देखो इसकी वैल्यू फॉल्स है, मतलब इस पूरे स्टेटमेंट की वैल्यू क्या आ रही है, फॉल्स। अगर इस पूरे स्टेटमेंट की वैल्यू फॉल्स आ रही है और ये इंप्लाइज है, तो फॉल्स एक ही केस में आता है जब ये पूरा ट्रू होगा और ये होगा फॉल्स, राइट। अब इसको ट्रू होने के लिए एंड है बीच में, बीच में एंड है, इस पूरे को ट्रू होने के लिए ये पूरा ट्रू होना चाहिए, पूरा ट्रू होना चाहिए, है कि नहीं। तो क्यू आपका ट्रू है, आर आपका फॉल्स है, निगेशन पी आपका ट्रू है। बच्चों अगर निगेशन पी ट्रू है तो पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, फॉल्स, बराबर ना, समझो, क्योंकि निगेशन पी आपका ट्रू, ये पूरा ट्रू, ये पूरा ट्रू, तभी तो उनका एंड में ट्रू आएगा। तो निगेशन पी ट्रू है मतलब पी क्या होगा, फॉल्स, तभी तो निगेशन पी ट्रू आएगा। तो क्या होगा आपका answer, P is false, then Q is true and R is false. देखा फटाक से लेस देन थर्टी फोर्टी सेकेंड्स में हो जाता है। एफटीएफ, एफटीएफ कहां पे है बच्चों आपका, ए में है। चेक करो, A is the correct answer, नहीं दिख रहा है यहाँ पे, आगे देखते हैं आगे वाले पेज पे। सो एफटीएफ मतलब ए था ना, हाँ yes, so A is the correct answer. आ गएगा इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे, यस देख लो सब लोग, So write the statement in symbolic form where Sandeep neither likes tea nor coffee. So यहां पे P Sandeep likes tea, Sandeep likes tea को ले लिया उसने P, nor coffee को ले लिया उसने Q, राइट, सही है ना? हाँ। एंड are क्या हो गया? Sandeep enjoys a soft drink, soft drink हो गया यहाँ पे are. सो क्या बोला यहाँ पे? Sandeep neither likes tea nor coffee. So neither nor या नीदर नॉर आ गया तो P है यहाँ पे लाइक्स, तो नीदर बोल दिया मतलब निगेशन P, वहां पे नॉर है तो नॉर का मतलब होता है एंड, और मत समझना, और मतलब और और ही होता है, नॉर आ गया मतलब वो और नहीं है, वो एंड है। फिर नॉर कॉफी, तो कॉफी भी नहीं पसंद करता, तो जो आपका क्या नाम है, जो भी बंदा क्या नाम है उसका, संदीप, संदीप को ना ही कॉफी पसंद है और ना ही चाय, तो neither likes neither likes tea nor coffee. उसके बाद क्या दिया बच्चों? बट, बट मतलब क्या होता है? And. Enjoy the soft drink, soft drink मतलब क्या था आपका? आर। अब देखो ऐसा आंसर कहां दिया है, negation P and negation P and D में ही दिखाई दे रहा है मुझे। यस गाइस, डी में ही दिखाई दे रहा है, चेक करो इसका डी आंसर है, देख लो डी आंसर है, है कि नहीं? सब समझने के ऊपर और कुछ नहीं। So D is the correct answer. Yes perfect. चलो मूव करते हैं 21 नंबर क्वेश्चन के ऊपर। सो I think अब आपको मुझे इसमें बोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस क्या बोला है, among the given statement below is a tautology, तो आपको देखना है वैल्यू रैंडमली पुट करनी है, क्योंकि पी क्यू की वैल्यू चार वैल्यू होगी, या तो दोनों ट्रू होंगे, या तो एक ट्रू एक फॉल्स, या तो दोनों फॉल्स, राइट ना। उस हिसाब से आप सारी वैल्यू फटाफट पुट करो और सिंप्लीफाई करो, देखो क्या वैल्यू आती है और उसमें से कौन सा करेक्ट आंसर है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है guys, that is question number 1। So 1 क्या है? टॉटोलॉजी, मतलब इसमें आपको मालूम ही पड़ जाएगा वैल्यू निकालने से ही कि पूरी ट्रू आ रही, मतलब tautology, right. So this is question number 21। After question number 21, now let's move to the question number 22। तो क्वेश्चन नंबर 22 पे आते हैं।
सो गाइस आसान लग रहा है मुझे।
क्या लिखा है कि the entries in the last column of the truth table of this P and Q, negation of P and Q. सबको पता है P and Q की वैल्यू क्या होती है, ट्रू फॉल्स फॉल्स फॉल्स। कैसे? क्योंकि अगर आपने ध्यान दिया होगा जो वैल्यूज होती है P and Q की, T T T F T T T T F F T and F F, सिर्फ टी टी के केस में ही ट्रू आता है, बाकी केस में क्या होता है फॉल्स, इसलिए टी एफ एफ एफ। जब इसका निगेशन निकालो क्या आएगा, F T T T. सो देख लो सब लोग एफ टी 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 कहां पे है। Yes guys, C is the correct answer. Check करो करेक्ट है क्या, C that is third. Yes, so C is the correct answer. Now let's move to the question number 23। 23 में क्या बोला है समझते हैं exactly. P implies that negation P or Q is false, then find the truth value of P and Q respectively. So आपको पता है अगर ये फॉल्स है, इंप्लाइज होने की वजह से पहला वाला ट्रू होना चाहिए, दूसरा वाला होना चाहिए फॉल्स। परफेक्ट। अब ये फॉल्स है, है कि नहीं? अगर ये फॉल्स है, फॉल्स है इसका मतलब क्या होता है, और है, और और के केस में अगर एक भी ट्रू आता है तो आंसर हो जाता है ट्रू, लेकिन मुझे क्या चाहिए? आंसर फॉल्स चाहिए। आंसर फॉल्स मतलब इस निगेशन पी की वैल्यू भी फॉल्स आनी चाहिए और इस क्यू की वैल्यू भी क्या होनी चाहिए? फॉल्स। परफेक्ट, यस। और हो गया ना, अगर निगेशन पी आपका फॉल्स है तो पी क्या हो जाएगा? ट्रू। तो पी ट्रू भी आ रहा है, मतलब इन शॉर्ट पी की वैल्यू क्या आ गई? ट्रू, और क्यू की वैल्यू क्या हो गई? False. Perfect, yes. So true और फॉल्स कहां पे है? देखो डी में है, तो D is the correct answer. Yes guys, so D that is fourth one is the correct answer. आते हैं question number, yes students, question number 24, लगभग उसी टाइप का क्वेश्चन है। क्या बोला है? P and negation Q, negation P और R is false statement, then respective value of P Q R. इसमें भी लगभग दोनों सेम ही क्वेश्चन है, सेम ही तरीका दिया है, खाली चेंज कर दिया है, उससे फर्क पड़ता नहीं, ध्यान दो। तो ये क्या हो जाएगा बच्चा आपका ट्रू और ये हो जाएगा फॉल्स। परफेक्ट, ये बोलो क्या हो जाएगा? ट्रू, ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ये पूरा फॉल्स होने के लिए पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, क्योंकि इंप्लाइज है, इंप्लाइज में फॉल्स तभी आता है जब पहला ट्रू होता है दूसरा फॉल्स होता है। क्लियर? यस। अब ये एंड होने की वजह से ये पूरा ट्रू होना चाहिए। ट्रू कब होगा? जब पी वाला भी ट्रू होगा, और निगेशन क्यू को ट्रू होने के लिए क्यू की वैल्यू रखनी पड़ेगी फॉल्स, क्योंकि जब क्यू की वैल्यू रखा फॉल्स, राइट ना, तभी तो negation Q false, sorry Q आपका फॉल्स है, तो फॉल्स का निगेशन क्या होता है? ट्रू। परफेक्ट। तो यहाँ पे पी क्या हो जाएगा? ट्रू, और क्यू क्या हो जाएगा? फॉल्स। उसी तरीके से तो हमने क्या पुट कर दिया यहाँ पे? पी की वैल्यू ट्रू और क्यू की वैल्यू फॉल्स। अगर पी की वैल्यू ट्रू है ये पूरा क्या हो जाएगा? फॉल्स। और अब मुझे फॉल्स आंसर चाहिए तो फॉल्स आंसर होने के लिए आर के प्लेस पे आप ट्रू तो रख नहीं सकते, क्योंकि ट्रू रखा तो आंसर ट्रू हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? फॉल्स। परफेक्ट। सो क्या हो जाएगा? फॉल्स। तो आंसर क्या है? टीएफएफ, मतलब पी की वैल्यू ट्रू, क्यू की वैल्यू फॉल्स और आर की वैल्यू हो जाएगी फॉल्स। थोड़ा फास्ट कर रहा हूं क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने इसको सॉल्व किया होगा। So T F F, where is T F F? T F F तो हाँ, A is the correct answer. Check कर लेते हैं पहले, I don't know, इसमें नीचे ऑप्शन नहीं है तो लास्ट में देख लेते हैं क्या है एग्जैक्टली। ए इज द, हाँ guys, yes perfect, A is the correct answer. One last question guys, last question देख लो सब लोग। सो, क्या लिखा है? If every square is a rectangle, देखो every square is a rectangle, ये पी है, and every rhombus is a kite, then.